VMS supervisor application के अंदर आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ child document, subject attendance report, student subject selection. तो इसमें जैसे कि पहले आपको मैं बता रहा हूँ चाइल्ड डॉक्यूमेंट, तो आपको जस्ट चाइल्ड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है। चाइल्ड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बच्चे का नाम सर्च करना है, जिस बच्चे का डॉक्यूमेंट आपको मैनेज करना है। मतलब ये चाइल्ड डॉक्यूमेंट फीचर्स इसलिए है कि एक हर एक बच्चे का, जिसका भी बच्चे का आपको डॉक्यूमेंट मैनेज करना है, जैसे कि उनका सर्टिफिकेट हो गया या आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड, जो भी बच्चे का आपको डॉक्यूमेंट आपको उनके प्रोफाइल में अपडेट करना है या यहाँ पे उनके लिए मैनेज करना है, उस बच्चे का डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे उनके प्रोफाइल में मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट, आप जैसे अपलोड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते हैं तो वहाँ पे कैटेगरी आता है, टाइटल आता है, डिस्क्रिप्शन आता है। तो ये किस टाइप का डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हो। जैसे कि अगर आधार कार्ड आप डाल रहे हो तो यहाँ पे आधार डाल दीजिए, ओके, आधार आप डाल देंगे यहाँ पे, और इसके बाद टाइटल में भी सेम डाल दीजिए आधार। और यहाँ पे चूज प्रोफाइल पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको प्रोफाइल का वो आएगा। तो इस तरह से आपके अगर फ़ोन में वो है ऑलरेडी आधार कार्ड, तो यहाँ से आप अटैच कर सकते हो। यहाँ पे अटैच करने के बाद स्टार्ट अपलोड पे क्लिक करेंगे, थोड़े टाइम में वो अपलोड हो जाएगा। तो बच्चे का नाम जब नेक्स्ट टाइम आप सर्च करोगे तो उनको कैटेगरी वाइज मतलब दिखेगा, आधार कार्ड लिखा रहेगा, उस पर क्लिक करोगे तो ये आपको मीन्स आधार कार्ड में जो फोटो आपने अपलोड किया है वो आपको दिखेगा। इस तरह से आप मल्टीपल डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर सकते हैं स्टूडेंट का। सेकेंड ऑप्शन है सब ये आपको student subject selection, student subject selection जिसके अंदर आपको ये है स्टूडेंट सब्जेक्ट सिलेक्शन में आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको क्या कर सकते हो, आप स्टूडेंट का जो लेक्चर वाइज अटेंडेंस होता है ना उसके लिए फीचर्स है। तो जिस क्लास में जो सब्जेक्ट आपको मैप करना है तो उस क्लास को आपको सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद डिवीजन आप सिलेक्ट करना है। डिवीजन जैसे आप क्लिक करके ओपन करेंगे तो इस क्लास डिवीजन में जो सब्जेक्ट हमने मैप किया है वो सब्जेक्ट का नाम दिखेगा। अभी हमको क्या करना है, बच्चे जैसे फर्स्ट ए मैंने सिलेक्ट किया तो फर्स्ट ए में मैंने जो सब्जेक्ट सिलेक्ट किया है, मैप किया है, वो सब्जेक्ट का नाम दिख रहा है, math, science, Hindi, English, like that. और उसके बाद यहाँ पे जैसे राइट लेफ्ट साइड में आप देखोगे वहाँ पे बच्चों का नाम दिख रहा है, फारूक, शुभम, कमल, ये सब आपको दिख रहा है। तो जिस बच्चे को जो सब्जेक्ट देना है, आपको असाइन करना है, उस सब्जेक्ट पे जस्ट यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जो जो सब्जेक्ट जिस बच्चे के लिए है उस पर आपको क्लिक कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक करना। आप एक एक भी सेव कर सकते हो, अगर एक साथ सब करना है तो आप सेव ऑल पे क्लिक करोगे तो इस तरह से ये बच्चे को ये सब्जेक्ट मैप हो जाएगा। मतलब जब आप लेक्चर लोगे, जैसे ही आप मैथ सेलेक्ट करोगे तो मैथ में ये फारूक नाम आएगा या शुभम नाम आएगा, क्योंकि इन्होंने ये दो सब्जेक्ट को लिया है। तो इन्होंने हमको सब्जेक्ट का स्टूडेंट के साथ मैपिंग करना है, इसके लिए स्टूडेंट सब्जेक्ट सिलेक्शन ये फीचर्स इसके लिए मैपिंग के लिए यूज होता है। उसके बाद है यहाँ पे स्टूडेंट अटेंडेंस रिपोर्ट, आप लेक्चर वाइज अटेंडेंस का जो मार्क करते हैं ऐप के थ्रू अटेंडेंस, उसका आप रिपोर्ट यहाँ पे देख सकते हो सब्जेक्ट वाइज। मतलब अगर आपने ये जो मैपिंग किया है उसके थ्रू अगर टीचर एप्लीकेशन के थ्रू लेक्चर अटेंडेंस का अगर आपने अटेंडेंस मार्क किया है तो उसका रिपोर्ट आप इसमें देख सकते हो। इस तरह से आपको क्लास सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे जो भी सब्जेक्ट उस क्लास में मैप है वो सब सब्जेक्ट का आपको यहाँ पे नाम दिखेगा। तो आप जस्ट आपको क्लिक करना है और जिस दिन का अटेंडेंस लिखना है उस दिन का डेट आपको क्लिक करके जस्ट सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपको सब्जेक्ट वाइज यहाँ अटेंडेंस आपको दिखेगा मंथ में, पूरा पूरा महीने का आपको अटेंडेंस एक साथ दिखेगा। इस तरह से आप ये तीनों फीचर्स को मैनेज कर सकते हैं। Thank you.